सब्सक्राइब कीजिए फिल्मी बीट, दबाई बेल आइकन और पाई एंटरेन्मेंट से जुड़ी कबरे सबसे पहले साथ थुमके भी लगाए और जब उनसे सवालात पूछे गए तो सल्मान खान उनके हर सवाल में उनके साथ खड़े नज़र आए जी हाँ सपना चोधरी पर एलजाम लगा कि वो अशलील डांस करती हैं सपना ने उसका जवाब जैसे ही देना शुरू किया सल्मान खान उनके साथ नज़र आए सपना ने कहा कि अशलील डांस अगर वो करती हैं तो बॉलीवुट की फिल्मों में होने वाले हर एक आइटम सौंग भी अशलील हैं उनको भी अशलील कहा जाना चाहिए सल्मान खान ने सपना का साथ देते हुए कहा कि इनकी ये ड्रेस जिस ड्रेस में अभी है ये उनी में डांस करती हैं क्या ये कहीं से अशलील लगती हैं इसके बाद जब घर वालों ने जो की पडोसी हैं सपना पर एक और इल्जाम लगाया कि वो पैसे लेकर डांस करती हैं सपना कोई जवाब देती उससे पहले इस सल्मान खान एक बार फिर से बचाओं में आ गए और सल्मान खान ने कहा तो क्या हम फ्री में आचें सल्मान खान ने कहा कि सपना के जो खाबों में था जो करियर उन्होंने सोचा था जो होबी थी वही उनका करियर है ऐसा मेरे साथ भी है जो मेरी होबी थी वही मेरा करियर है और अगर ऐसा होता है तो ये बहुत जबरदस्त बात है सल्मान खान सपना के साथ खटगरे में खुद भी खड़े नजर आए हलाकि सपना चौधरी की इमेज एक गदावर डांसर की है जो लाखों की भीड में बेबाक डांस करती है लेकिन सल्मान खान के इस शो में उनका एक दूसरा पहलू भी देखने को मिला उनकी आवाद से लगता है कि ये बहुत ही सॉफट सी लड़की है उननों ने ये भी बताया कि किस वज़े से उनने एक बड़ा खदम उठा लिया था सपना ने बताया कि उन्होंने जहर खा लिया था वो बच गई सल्मान ने पूछा कि आखिर ऐसा क्दम क्यों उठाया तो सपना ने कहा कि वो लोगों की सुनती थी और सुनने की वज़े से उसने या क्दम उठा लिया था जहर खाने के बाद जब वो जिन्दा बच गई तो उन्होंने लोगों के सुनना बंद कर दिया और अब सब ठीक है सल्मान खान सपना चौधरी के हरक मोड पर उनके साथ खड़े नजर आए अब देखना ये होगा कि बिग बॉस के सिजन 11 में क्या सपना चौधरी सल्मान खान की फेवरेट बनेंगी फिल्मी बीट में फिलहाल इतना ही